हलो फ्रेंड्स, डेली व्यू क्रियेटिव चैनल के तरफ से आप सभी को वेलकम है तो आज हम दिखानी जा रहे हैं, जॉइन टाइब्रो कैसे किये जाते हैं, शेप कैसे दिये जाते हैं आप लोग लर्ण कीजिए, ध्यान से देखिए और ट्राइ कीजिए और आप लोग जॉइन टाइब्रो के बार में कुछ भी जानना चाहते हैं, तो कॉमेंट बॉक्स में जाएए, कॉमेंट कीजिए तो ठीक है, अभी स्टार्ट करते हैं तो जॉइन टाइब्रो अगर किसी का है, तो कोई-कोई जॉइन टाइब्रो अलग अलग शेप रिक्वार्मेंट होता है किसी को जॉइन टाइब्रो रखना नहीं होता है और किसी को रखना होता है बीच में बहुत मैक्सिमम जो ट्रेंड है वो जॉइंट आइब्रो उठाना नहीं चाहते हैं तो इसको कैसे करना आप ध्यान से देखिए और आइब्रो थ्रेडिंग कैसे पकड़ना है यह पहले वीडियो में हम दिखाए हैं वह जो लोग नहीं देखे हैं वीडियो देखिए पहले आप कोई भी कई फीपी आप लोग द chili चलाकर प्रैक्टीस कीजिए आज प्रैक्टिकल थ्रेडिंग् वांफ फ़िएbanик डे द्यूना या आक करता हैं तो आप थीरे दिखा रहे हैं कैसे थ्रेडिंग किये जा रहे हैं तो राउंड शेप और भी शेप दोनों ही होते हैं बहुत ही ध्यान से स्किन को पकड़के आइब्रो करना चाहिए क्योंकि लूज स्किन में ब्लड जंग सकता है दर्ग भी हो सकता है तो स्किन आप टाइट पकड़िए पाउडर अप्लिकेशन कीजिए नीटो अर्डो एरिया ओइली होने से स्किन खिसने का डर रहता है और इसे क्लाइट पो दल्पी होता है तो अपर एरिया कैसे किये जाते बहुत ध्यान से लेखिए धीरे धीरे लाइन का बहुत ध्यान रखना ज़रूरी होता है और कभी गैप नहीं आना चाहिए अगर गैप लग रहा है आपको तो छोड़के कीजिए इसको पतला करना एकदम बहुत रिस्क होता है पतला नहीं करना चाहिए तो यह जो मिडल पोड़्शन है जाइन टाइब बहुत ध्यान से देखिए दिखिए जो प्लाइंट है उसको जॉइंट आइबरो एकदम रिमूव नहीं करना है तो थोड़ा सा कैसे कटिंग करके रखना है वह आप बहुत ध्यान से दिखिए अगर भालो करें तो रदी दिखार आपका आइबरो थेडिंग में लाइन समझना बहुत ही जरूरी होता रहा है दरो तो एक बार लाइन समझ में आ जाए तो कोई भी आइबरो आप अच्छे से कर सकते हैं लाइन आपको समझना बहुत जरूरी मिडल पोर्शेंच होता है आइबरो के उसमें गैप कभी मत कीजिए उसको ज्यादा रिमूव मत कीजिए बहुत ही ध्यान से इसका लाइन दीजिए देखिए एक बार लाइन आप लाइन के हिसाब से आपको यह रिमूव करना है और च्रेड को भी चलाना है देखिए यह पहले लाइन देना है आपको जो एक्स्ट्रा है उसको निकालके फिर उसको धीर से आप च्रेड चलाए तो वो रिमूव हो जाते हैं यह जो एक्स्ट्रा नीचे है देखिए कैसे आ रहा है देखिए और स्कीन एकदम टाइप पकरके नीचे का पोर्शन करते टाइम बहुत ज़लूरी है आप अच्छे से स्कीन को टाइप पकरके करो नहीं तो इसमें दर्द भी होता है ब्लड भी आ जाते हैं अब जो जॉइन्ट आइबरो है उसमें सीजर से तोड़ा प्रॉपरली उसको कट करना है उपर का जो पोर्शन होता आइबरो का उसमें आप थ्रेड एक लाइन उपर से लाइन देके फिर उठाएं उसको नहीं तो वो पतले हो जाने के चांसेस रहते हैं उसमें देखिए ये पोर्शन अप्षी से तो ये जो चेडिंग हो रहा है ये और्गानिका का जो चेड है इससे हो रहा है इसके बारे में डीटेल में वीडियो हम लाएं आप देख सकते हैं ये हर्बल है और कोई भी स्केन के लिए सेफ है और ये बहुत अच्छे से फॉलिकल से इसको रिमूब भी करने में ये सक्सेस्फुल है तो देखिए नेक्स्ट शेडिंग ये ये लाइनिंग बहुत ही इंपोर्टेंट है जॉइन्ट आइब्रो में बहुत इंपोर्टेंट है ये कटिंग एकदम सीधा सीधर को आप सीधा रखो ये तो ये पतले हो जाते हैं जो फ्रॉंट पोर्शन है उसको आप सीधा सीधर आपके कटिंग करो इसको पभी भी आपको तील्ट नहीं करना है तो इसको आप सीधा रखो के कटिंग करो जरूरत हो अगर चोटा-चोटा हेर इसमें रह जाते है तो और एक बार ठ्रेड आप चला सकते हैं जैसे यहां पे छोटे-छोटे दिख रहा है देखिए थिर से पहले लाइन देके उसके बाद आप रिवोव करो तो यह बहुत ही अच्छा एक शेप आया है जाएंट आप रो रिमूव हुआ भी नहीं है बीच का जो पोर्शन है जो मेटल पोर्शन है वो कैसे रख के इसको यह थ्रेडिंग किये गया है देखिए अच्छे से और लर्न कीज़े और ट्राइ कीज़े और देखते रहिए डेली व्यू क्रियर्टिव चनल बाई प्रेड़न भाई प्रेड़न भी नहीं है